आज का वीडियो टूटी हुई चाय की हैंडल यानी कड़ी घर पर कैसे ठीक करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और ये पूरा वीडियो देखना।
Technician Dnyaneshwar.
नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं लेके आ गया हूँ ये चाय का कप। अब ये चाय का कप क्यों लाया? क्योंकि उसकी कड़ी जो है, हैंडल जो है, वो टूट गई है। तो आप इसको घर पे कैसे बनाएंगे, वो भी कम से कम दाम में, चालीस या पचास रुपए में इसको आप ढेर सारे कप के हैंडल, चाय के कप बना सकते हो। जितने चाहे दो साल तक भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए ये रहा हैंडल टूटे वाला, इसको रखते बाजू में। तो ये रहा वो जो लिक्विड, ये रहा बोन टाइट नाम का, ये मिल जाएगा आपको बाज़ार में चालीस या पचास रुपए का मिल जाएगा दस ग्राम वाला, या इससे छोटा भी आपके बाज़ार के हिसाब से, आपके मार्केट के हिसाब से आपको मिल जाएगा। ये देखिए इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल के रख दीजिए और आप इसको इस्तेमाल कैसे करें और कैसे बिठाने का, तो चलिए वीडियो में बताता हूँ मैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके अंदर ये दो टूप निकलती है, करीब करीब दो साल हो चुके हैं मैंने लाए हुए हैं, बस आधा ही खाली हो चुका है। तो देखिए और भी एक दो साल आराम से चल जाएगा। तो ये देखिए दो उसमें से टूप निकलते हैं, इसमें से दो टूप थोड़े थोड़े लेने का, यानी कि एक एक लेने का और उसको मिक्स करने का, वो भी मैं तरीका आपको आगे बताऊंगा। तो बने रहिए ऐसे वीडियो के साथ मेरे। तो देखिए पहला लाल वाला होता है, एक हरा वाला होता है। इसमें से एक छोटा सा नमूना ले लेने का, छोटा सा लेने का, बस जितना आप उनको लगेगा बस उतना ही, बस ज़्यादा नहीं, बस उतना ही लेने का जितना आपको दिखाई दे रहा है। बस ये वाला लेने का और दूसरा वाला भी लेने का। देखो ये नीले वाला ब्लू कलर का आता है, इसका ढक्कन वो भी लेने का। ये देखिए बस उतना ही जितना पहले वाला लिया हमने, बस इतना ही लेने का बस। अब इसको क्या करने का ये भी मैं बताता हूँ। तो ये रही माचिस, इससे जलाने का नहीं, अरे भाई गलत सोच रहे हो आप। ये देखिए इसमें से एक तीली निकालने की है बस। अब उसको मिक्स करने का, ये जो भी आपने निकाला है माल, वो आपको क्या लगा उसको जलाने का? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं करने का। ये देखिए इस तरह से इस तीली से हम इसको मिक्स करेंगे, चाहे तीली मिल जाए या कोई भी चीज़ ले लो, मगर इससे लगाने में आसानी जाएगी और मिक्स करने में आसानी जाएगी। तो देखिए मैं उसको अब मिक्स कर रहा हूँ, करीब करीब थोड़ी देर तक के लिए उसको मिक्स करने पड़ता है। अब बस आप उसको लगा सकते हो, पाँच या दस मिनट के बाद ये अपने आप जुड़ जाता है। देखिए वो भी कैसे लगाने का तरीका बताता हूँ। बस ये जो मिक्स किया वाला है ये इसको थोड़ा सा लगाने का और यहाँ पे थोड़ा सा लगाने का। ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा लगाने का, और बस अपना काम हो गया। बस अब इसको अब लगाने का ही है और इसको लगा के छोड़ देने का। 10 से 20 मिनट तक आराम से हो जाता है। मैंने तो घड़ी लगा के पाँच मिनट के अंदर ही मैंने उसको बना लिया था। वो भी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा, वो भी सामने आपके। बस ये देखिए, हो चुका है। बस इतना ही काम करने का। अगर कप अपना अगर आधा भी टूट गया या उसका हैंडल भी टूट गया, कुछ भी हो, इससे चिपक जाता है। तो ये देखिए, ये हो चुका है। ये देखिए ज़रा नज़दीक से, अच्छी तरह से देखिए, वही कप है, यही कप है, यही हैंडल है उसका। बस इतना ही काम करने का अपन को। बस अब इसको रख देता मैं नीचे, बस ऊपर की साइड तक उसको रख देने का है। तो देखिए, ऐसा ऊपर रख, हैंडल जो है ऊपर की साइड में रख कर रख देने का नीचे। तो चलिए मैं दिखाता हूँ मैं आपको और ढेर सारे कप जो मैंने बना लिए हैं। तो इसको छोड़ देते सूखने के लिए। ये रहे सब मेरे सूख चुके हैं पहले ही, खाली मैंने आपको एक डेमो दिखा लिया तो उसको कैसे बनाने का। ये रहा अपना पहला वाला या अभी वाला बनाया, तो ये सब मैंने पहले वाले बना लिए हैं, इससे पहले बना लिए। तो इसमें से एक जांच करके देखते हैं। ये देखिए, ये भी चुप चिपक चुका है, ये दस मिनट बाद का है, पहले का है ये। तो चलिए देखो इसको भी देखते हैं। देखिए ये नहीं निकल रहा है। आपको कम से कम 10 से 20 मिनट तक उसका इंतज़ार करना पड़ेगा, तब तक ये आप मजबूत हो जाएगा। तो ये देखिए, ये रहा पटास यानी पेंचिस रही है पकड़े हुए कौन सी भी, ये दो से तीन से चाय के बराबर है ये। ये देखिए इसका भी प्रेशर आराम से संभाल रहा है। ये देखिए नहीं निकल रहा है और ये कहीं भी निकलेगा भी नहीं। ये कप टूट जाएगा मगर ये हैंडल इसका अभी नहीं टूटेगा। ये देखिए, इसको मैं दो साल से ट्राई कर रहा हूँ, ये मेरे पास है, मगर आज पहली बार मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ कि इसको कैसे चिपकाते हैं। ये देखिए, पाँच टूटे वाली थी मेरे पास कप की हैंडल, और भी ढेर सारे इससे चिपक जाता है, कुछ भी चिपक जाता है इससे। तो ये रहा, इसकी भी जांच करेंगे, इसके अंदर भी हम पेंचिस डाल के देखेंगे। और देखिए इसकी भी जांच कर रहा हूँ मैं, देखिए ये भी नहीं हो रहा, आपके सामने जांच कर रहा हूँ। ये अभी अभी मैंने चिपकाया है, दस मिनट से पहले चिपकाए थे। तो ये देखिए, इसके एक के ऊपर एक तीन कप रख देंगे, ये देखिए, और उसको उछल के देखेंगे, उठा के देखेंगे कि ये गिरता है या नहीं। ये देखिए, ये आराम से इस्तेमाल, इसका पूरा प्रेशर संभाल रहा है। ये देखिए, ये देखिए, इसको कुछ भी नहीं हो रहा है। तो चलिए अब जो भी आप उनका बनाने वाला है पहले वाला, उसकी भी ट्राई करेंगे बाद में। देखिए तुम्हारे सामने मैं उसको हिला रहा हूँ उंगली डाल के, फिर भी नहीं गिर रहा है। तो ये रहा बोन टाइट, इसका आप स्क्रीनशॉट भी निकाल कर अब मार्केट में जाके इसको ला सकते हो।
ज़्यादा इसकी कीमत नहीं है। देखिए मैं इसकी कीमत भी दिखाऊंगा मैं आपको, यहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे पचासी रुपये लिखी वाली है। ये देखिए शायद आप उनको दिखाई नहीं देगा होगा या क्योंकि ये दो साल पुराना है मेरे पास। अभी इसके दाम एक तो बढ़ चुके होंगे या घट तो नहीं चुके होंगे, बढ़ चुके होंगे, दस बीस ज़्यादा इधर हो जाएगा, कम ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए आप उन्हें ये जो बनाया अभी अभी, इसको लगभग लगभग चार या पाँच मिनट हो चुके हैं, तो इसकी भी जांच करेंगे हम। देखिए इसको भी उठा के देखते हैं। ये देखिए आपके सामने ही मैंने बनाया है वाला। ये देखिए उसकी भी जांच करेंगे। ये देखिए ये भी चिपक चुका है, मगर आप ऐसा मत कीजिए, दस या बीस मिनट के बाद ही उसको इस्तेमाल कीजिए। ये देखिए ये भी हो चुका है पूरा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऐसे वीडियो मज़ेदार देखते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद।